बारिश में हम सब steamedcorn बनाते हैं, तो आज हम उसी steamedcorn से एक अच्छी सी हेल्दी सी sandwich बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है steamedcorn, मैंने पहले से बना के रखा था। इसकी रेसिपी मैंने मेरे चैनल पे मिल जाएगी आपको। तो इसमें हम क्या कर देंगे, बारीक प्याज, बारीक टमाटर, शिमला मिर्च, शिमला मिर्च इसमें बहुत अच्छी लगती है क्रिस्पी सी, और पनीर डाल देंगे। और ये मेयोनीज़ मैंने डाल दी है, ये मैंने तंदूरी मेयो डाली है। आप कोई भी दूसरी वाइट या दूसरी मेयो डाल सकते हैं, होममेड मेयो डाल सकते हैं। फिर उसमें काली मिर्च डाल दी, ज़रा सा नमक डाल दीजिए क्योंकि स्टीम कॉर्न में और मेयोनीज़ में भी नमक होता है। ये मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिए, इससे अच्छा तीखापन आ जाता है। और ये सब मिक्स कर लिए, लास्ट में थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दीजिए और ये हमारी स्टफिंग रेडी हो गई। अब हेल्दी सा थोड़ा sandwich बनाना है तो ये होल व्हीट ब्रेड ले लीजिए, आपकी मर्ज़ी। अब इस स्टफिंग को हम ब्रेड के ऊपर अच्छे से लगा देंगे, थोड़ी मोटी सी लेयर लगाइए। और देखिए हमने जो स्वीट कॉर्न था ना, स्टीम कॉर्न, उसमें ऑलरेडी चीज़ डली हुई थी, तो ये एक और थोड़ा सा स्लाइस लगा देते हैं तो उससे अच्छा टेस्ट आएगा। और दूसरे ब्रेड से कवर करके बस इसको घी या बटर से अच्छे से ब्राउन सा सेक लेंगे, दोनों साइड क्रिस्पी सा हो जाना चाहिए तो खाने में मज़ा आ जाता है। और अंदर का जो चीज़ है ना वो मेल्ट हो जाएगा, तो वो कॉर्न के साथ मिल जाएगा, तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये हमारा sandwich रेडी हो गया है। ये ना आप गर्मा गर्म खाइए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, लगा बना के टिफ़िन में वो सॉगी हो जाता है ना तो वो मज़ा नहीं आता है। तो ये देखिए कितना अच्छा sandwich दिख भी रहा है ना, और खाने में उससे भी अच्छा। तो आप अपनी पसंद के कोई भी सॉस वगैरह के साथ इसको खाइए। और ये हेल्दी भी है, इतनी सारी वेजिटेबल्स हैं, चीज़ हैं, तो बस बनाइए और जी भर के खाइए। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा।